तो इन फाइव मिनट्स में मैं क्रिएट करने वाला हूँ एक working real time chatting app in Android Studio using ChatGPT. अगर आप सोच रहे हैं कि इतने कम टाइम में एक ऐप कैसे क्रिएट कर सकते हैं तो मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। So without wasting any time let's start. आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी है जिसमें मैंने Python की हेल्प से एक chatting app क्रिएट किया था, जिसकी कोड फाइल अभी तक मेरे पास पड़ी है। बस इसी Python कोड का यूज़ करके हम अपने ऐप को क्रिएट करेंगे। बट आप कहेंगे कि ये तो चीटिंग है। अगर यही chatting app हम Android Studio में क्रिएट करेंगे तो उसके लिए authentic verification, Firebase real time database का यूज़ करना पड़ेगा, जिससे कि ये पाँच मिनट की वीडियो कब पाँच दिन में कन्वर्ट हो जाएगी पता नहीं चलेगा। इसलिए हम Python के कोड की फीचर फंक्शनैलिटीज़ का यूज़ करके न्यू कोड को जनरेट करेंगे। इसके बाद हम अपने ऐप को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हम इस Python कोड को कॉपी करेंगे और आकर ChatGPT पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद अब हम इस Python कोड को अदर लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे, जैसे कि फ्रंट एंड पे HTML और Node.js के लाइव सर्वर का यूज़ करने के लिए हम बैक एंड में JavaScript का यूज़ करेंगे। तो इसी चीज़ को मैंने प्रॉम्प्ट में टाइप किया है। तो ChatGPT ने फ्रंट एंड और बैक एंड कोड जनरेट करके दे दिया है। अब यहाँ से हम फ्रंट एंड कोड को कॉपी करेंगे, यानी HTML कोड को कॉपी करेंगे और अपने कोड एडिटर में HTML की न्यू फाइल को क्रिएट करके कोड को पेस्ट करेंगे। अब ऐसे ही हमें बैक एंड कोड को कॉपी करना है और JavaScript की न्यू फाइल को क्रिएट करके पेस्ट करना है। पेस्ट कर देने के बाद सर्वर डॉट जे एस की फाइल को रन करना है। रन करते ही आपके सामने लाइव सर्वर URL जनरेट होकर आ जाएगा। सिंपली इसे कॉपी करना है और अपने ब्राउजर में ओपन कर लेना है। अब आप देख पाएंगे कि हमारा real time chatting app open हो गया। इसे टेस्ट करने के लिए आपको अपने ब्राउजर के अदर टैब को ओपन कर लेना है और साथ में लाइव सर्वर URL को पेस्ट करके दोनों टैब में ओपन कर लेना है। इसके बाद कोई भी रैंडम एसएमएस सेंड करना है तो आपको दोनों ही टैब में मैसेज शो करेंगे। इसका मतलब हमारा real time chatting app working है। बट इसका यूज़र इंटरफेस बहुत ही बेसिक है, तो सबसे पहले हम ChatGPT से इसे इम्प्रूव कर लेते हैं। तो हमने अपने real time chatting app का यूआई इम्प्रूव कर लिया है, बट ChatGPT से कोड कॉपी पेस्ट करते समय बहुत से एरर आ रहे थे, तो मैंने खुद मैनुअली कोड टाइप करके थोड़ा बहुत अपने से यूआई इम्प्रूव किया है, ना कि मैंने फुल कोड ChatGPT से पेस्ट किया है। तो हमने अपने real time chatting app का यूआई इम्प्रूव कर लिया है, साथ में हमारा ऐप भी वर्किंग है। तो अब हम अपने real time chatting app के Node.js URL का यूज़ करके अपने मोबाइल ऐप को क्रिएट करेंगे। तो मैंने जल्दी से एक एम्प्टी व्यू एक्टिविटी का प्रोजेक्ट Android Studio में क्रिएट कर लिया है। तो अभी तक आपको समझ में नहीं आया कि हम अपना मोबाइल ऐप कैसे क्रिएट करेंगे Android Studio में। तो अभी के लिए आप Node.js के लाइव सर्वर URL को आप एक वेबसाइट समझ लीजिए, जिसे कि हम अपने ऐप पर व्यू कराएंगे, जैसे कि किसी ब्राउज़र में वेबसाइट व्यू करती है। I hope आप समझ गए होंगे। तो अब हम आ जाएंगे ChatGPT पर और अपने मोबाइल ऐप पर वेबसाइट URL को शो कराने के लिए Android Studio की कोड फाइल्स को जनरेट करेंगे। तो मैंने यही प्रॉम्प्ट ChatGPT पर दिया, जिसमें मैंने ChatGPT को बताया कि मेरी एक वेबसाइट है जिसका URL मैं अपनी ऐप पर शो कराना चाहता हूँ। तो ChatGPT ने मुझे थ्री कोड फाइल्स जनरेट करके दे दी। तो सबसे पहले हमें activity main dot X M L file का कोड कॉपी करना है। Activity main dot X M L file की कोड के साथ रिप्लेस कर देना है। इसके बाद मेन एक्टिविटी फाइल का कोड ChatGPT से कॉपी करना है और Android Studio पर आके पेस्ट कर देना है। कर देने के बाद अब हमें एक्टिविटी मेन डॉट जावा की फाइल पर यहाँ पर हमें अपने लाइव सर्वर यूआरएल को पेस्ट करना है। तो हम यहाँ से वी एस कोड से हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पर आकर पेस्ट कर देंगे। अब हम ChatGPT से इंटरनेट की परमिशन को कॉपी करेंगे और Android Studio में मैनिफेस्ट की फाइल को ओपन करके परमिशन को पेस्ट कर देंगे। तो अब हमारा मोबाइल ऐप बिल्ड करने के लिए रेडी है। बट बिल्ड करने से पहले हम अपने ऐप पर एक आइकन अप्लाई करेंगे। तो मैंने इंटरनेट से एक आइकन डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड कर लेने के बाद आपको Android Studio के रिसोर्स फोल्डर पर राइट क्लिक करना है। इसके बाद इमेज एसेट्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करके हमें अपने ऐप के आइकन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना और फिनिश पर क्लिक कर देना, जिससे कि हमारे ऐप पर आइकन अप्लाई हो जाएगा। अब हम अपने ऐप को बिल्ड कर लेते हैं। बिल्ड हो जाने के बाद हम अपने डिवाइस पर एपीके फाइल को डाल के इंस्टॉल कर लेंगे। अब हम अपने ऐप से Real-time Chatting कर सकते हैं। चैटिंग करने के लिए आप चाहे तो अदर डिवाइस पर ऐप इंस्टॉल करके एक दूसरे से चैट कर सकते हैं रियल टाइम, और लाइव सर्वर यूआरएल का यूज़ करके भी ऐप से चैटिंग कर सकते हैं। इसका मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है कि हमें ऐप ही इंस्टॉल करना पड़ेगा, आप अपने ब्राउज़र से भी चैट कर पाएंगे। But make sure Node J S के सर्वर को रनिंग रखें। अब भले ही मैंने 5 मिनट में एक real time chatting app create करके दिखा दिया, बट इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे 5 से 6 घंटे का समय लग गया और शायद ही आपको YouTube पर किसी ने 5 मिनट में ऐप क्रिएट करके दिखाया हो। तो प्लीज़ लाइक के बटन को दबाना ना भूलना और Source Code की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। और ऐसे ही और कंटेंट देखने के लिए SUBSCRIBE करना ना भूलें।